डियर स्टूडेंट, मैं Rajiv Kumar Tiwari, Aditya Birla intermediate college RENUKOOT की ओर से कक्षा नाइन्थ के छात्रों के लिए ऑनलाइन एजुकेशन कार्यक्रम के तहत यूनिट वन का पार्ट टू लेकर उपस्थित हुआ हूँ, जिसमें मैं आउटपुट डिवाइस यंत्रों के बारे में चर्चा करूँगा। Computer में आउटपुट डिवाइस Computer के वह भौतिक उपकरण हैं जो विद्युतीय यंत्रों, इलेक्ट्रॉनिक यंत्रों, मैकेनिकल कंपोनेंट अर्थात यांत्रिकी यंत्रों, मैग्नेटिकल कंपोनेंट चुंबकीय यंत्रों एवं ऑप्टिकल अथवा प्रकाशीय कंपोनेंट से मिलकर बने होते हैं, उन्हें Computer के आउटपुट डिवाइस के रूप में जाना जाता है। आउटपुट डिवाइस के प्रमुख उदाहरण monitor, printer, speaker, plotter, OHP अर्थात ओवरहेड प्रोजेक्टर एवं एलसीडी प्रोजेक्टर के रूप में हम लोग प्रयोग में देखते हैं। मॉनिटर मॉनिटर Computer का एक स्टैंडर्ड आउटपुट डिवाइस है, जिसे प्रायः यूज़र के द्वारा फीड किए गए निर्देशों को एवं प्रोसेस के पश्चात प्राप्त सूचनाओं को देखने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। मॉनिटर को सामान्यतः विजुअल डिस्प्ले यूनिट भी कहते हैं। मॉनिटर को रंगों के आधार पर हम तीन तरह से वर्गीकृत कर सकते हैं। पहला ब्लैक एंड वाइट मॉनिटर, दूसरा है कलर्ड मॉनिटर और तीसरे नंबर में ग्रे स्केल मॉनिटर। यदि मॉनिटरों को तकनीकी के आधार पर बांटें तो इन्हें पुनः निम्नलिखित प्रकार में बांट सकते हैं। CRT monitor, cathode ray tube monitor, यह आकार में बड़े तथा वजनी हुआ करते थे। वर्तमान समय में सीआरटी मॉनिटरों का प्रचलन कम होता चला जा रहा है, क्योंकि यह हमारे आँखों के लिए रेडिएशन से युक्त होते थे जो हानिप्रद थे। आगे इन्हें रिप्लेस किया एलसीडी मॉनिटर। एलसीडी का तात्पर्य लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले मॉनिटर है। इसमें एक विशेष प्रकार का केमिकल पदार्थ प्रयोग किया जाता था। LED monitor, light emitting diode, यह मॉनिटर वर्तमान समय में प्रयोग में लाए जा रहे हैं। चौथा होगा फ्लैट पैनल मॉनिटर।
प्रिंटर। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जिसका उपयोग परिणामों, सूचनाओं अथवा डॉक्यूमेंटों को पेपर पर प्रिंट करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। प्रिंटर तकनीकी के आधार पर दो प्रकार से वर्गीकृत किए गए हैं। पहले वे प्रिंटर हैं जिन्हें हम इम्पैक्ट प्रिंटर कहते हैं। इम्पैक्ट प्रिंटर वह प्रिंटर हैं जो पेपर और प्रिंट हेड आपस में स्पर्श के तकनीकी या हिट कर, ठोकर मारकर अक्षरों एवं परिणामों को पेपर पे प्रिंट करते हैं। इसमें रिबन का प्रयोग किया जाता था। इम्पैक्ट प्रिंटर को उनकी गति के आधार पर दो भागों में बांट सकते हैं। करेक्टर प्रिंटर। करेक्टर प्रिंटर वह प्रिंटर हैं जो पेपर पर परिणामों को एक एक अक्षर अथवा करेक्टर के रूप में प्रिंट करते हैं। इनकी गति स्लो होती थी। करेक्टर प्रिंटर के अंतर्गत दो प्रकार के प्रिंटर हो सकते हैं। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, यह परिणामों को डॉट के द्वारा प्रिंट करते थे। प्रिंट हेड में कई सारी पिंस होती हैं जो उस करेक्टर को पेपर पे तथा रिबन की सहायता से हिट कर प्रिंट करते हैं। डेजी व्हील प्रिंटर, इसका नाम डेजी व्हील प्रिंटर इसलिए रखा गया क्योंकि इसकी आकृति डेजी फूल के समान होती थी, जिसके प्रत्येक स्पोक पर अलग-अलग लेटर लिखे होते थे। लाइन प्रिंटर एक एकांक समय में एक कंप्लीट लाइन प्रिंट करने में सक्षम होते थे, इसलिए इन्हें लाइन प्रिंटर भी कहते हैं। लाइन प्रिंटर प्रिंट करने के लिए दो प्रकार के उपलब्ध होते थे, ड्रम प्रिंटर तथा चेन प्रिंटर। दूसरे प्रिंटर वे हैं जिन्हें हम नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर की श्रेणी में वर्गीकृत करते हैं। पहला लेज़र प्रिंटर। वर्तमान समय में हम लेज़र प्रिंटर का प्रयोग संपूर्ण पृष्ठ को प्रिंट करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। लेज़र प्रिंटर की प्रिंट क्वालिटी काफ़ी बेहतर होती है, ये महंगे भी होते हैं। दूसरे हैं इंकजेट प्रिंटर। इंकजेट प्रिंटर वह प्रिंटर हैं जो कलर परिणामों को प्रिंट करने के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं। इसमें प्रयुक्त इंक स्प्रे के माध्यम से परिणामों को प्रिंट करती है। इंकजेट प्रिंटर के परिणाम यदि पेपर पे कोई पानी गिर जाए तो ये परिणाम फैल जाते हैं। तीसरे हैं फ़ोटो प्रिंटर। फ़ोटो प्रिंटर वह प्रिंटर हैं जो परिणामों को या फ़ोटो इत्यादि को प्रिंट करने के लिए स्टूडियो तथा फोटोग्राफर के द्वारा प्रयोग किए जाते हैं। स्पीकर, प्लॉटर तथा एलसीडी प्रोजेक्टर। जैसा हम सभी जानते हैं, स्पीकर भी एक आउटपुट डिवाइस है जिसका प्रयोग म्यूजिक को सुनने के लिए, ऑडियो सुनने के लिए तथा वीडियो प्रोग्रामों में वीडियो म्यूजिक को सुनने के लिए भी प्रयोग किया जाता है। प्लॉटर। प्लॉटर Computer में उच्च क्वालिटी के ग्राफिक्स परिणामों को ड्राइंग, मैप, चार्ट इत्यादि को प्रिंट करने के लिए प्रयोग करते हैं। यह आकार में सामान्यतः प्रिंटर से बड़े होते हैं और महँगे होते हैं। इनका प्रयोग ऑफसेट प्रिंटिंग प्रेसों में किया जाता है। एलसीडी प्रोजेक्टर। एलसीडी प्रोजेक्टर एक प्रकार का वीडियो प्रोजेक्टर है जिसका उपयोग वीडियो इमेजेस या Computer में स्टोर डाटा को फ्लैट स्क्रीन अथवा किसी समतल दीवार पर दिखाने के लिए प्रयोग में लाते हैं। Computer में मेमोरी, जैसा हम सभी जानते हैं, मेमोरी Computer में डाटा को संग्रहित करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। Computer में डाटा को हम स्थायी या अस्थायी रूप से संग्रहित करने के लिए Computer मेमोरी को मुख्यतः दो प्रकार से बांटते हैं। Computer में पहली मेमोरी प्राथमिक मेमोरी होती है एवं दूसरा मेमोरी को सेकेंडरी मेमोरी के रूप में भी जानते हैं। प्राथमिक memory types of memory diagram के द्वारा समझाना चाहूँगा। आप इस चित्र में देख रहे हैं Computer मेमोरी, प्राथमिक मेमोरी या इंटरनल मेमोरी, दूसरा हिस्सा है एक्सटर्नल मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी को पुनः दो भागों में बांटा गया है, रैम रैंडम एक्सेस मेमोरी, यह एक वोलेटाइल मेमोरी है, जबकि दूसरी रोम नॉन वोलेटाइल मेमोरी। वोलेटाइल से तात्पर्य है नष्ट हो जाने वाली या परिवर्तनीय, जबकि नॉन वोलेटाइल अपरिवर्तनीय मेमोरी होती है। एक्सटर्नल डिवाइसेस के अंतर्गत hard disk drive, solid state drive, CD अथवा कॉम्पैक्ट डिस्क एवं यूएसबी फ्लैश ड्राइव या पेन ड्राइव। रैम को पुनः हम एसडी रैम या डी रैम के रूप में बांट सकते हैं। डी रैम का आगे वर्गीकरण S D RAM, R D RAM, D D R S D RAM तथा D D R S D RAM को वर्तमान समय में आधुनिक कंप्यूटरों में D D R one, D D R two, D D R three या D D R four RAM के नाम से भी Computer परिचय के समय सुनते हैं। प्राथमिक मेमोरी। प्राथमिक मेमोरी जैसा कि मैंने पहले भी बताया है दो तरह की होती हैं। पहली है primary memory RAM. RAM stand for random access memory. इसकी प्रमुख गुण निम्न प्रकार हैं। यह एक अस्थायी या वोलेटाइल मेमोरी है। यह सेमीकंडक्टर पदार्थ से मिलकर बनी होती है। रैम में जब जो डाटा यूज़र के द्वारा फीड किया जाता है या वह प्रोग्राम जो रैम में चल रहे होते हैं, यदि Computer का पावर ऑफ हो जाए या Computer को शट डाउन कर दिया जाए तो रैम में स्टोर सम, समस्त डाटा डिलीट हो जाता है। रैम Computer में सामान्यतः दो जी बी, चार जी बी या आठ जी बी या सोलह जी बी के रूप में उपलब्ध होती है।
रैम को पुनः दो भागों में बांटा गया है, S D RAM. S D RAM का तात्पर्य है स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। दूसरा है D RAM, dynamic random access memory. प्राथमिक मेमोरी का दूसरा भाग है ROM. ROM stand for read only memory. यह मेमोरी Computer में स्थायी होती है एवं रोम में स्टोर्ड प्रोग्राम Computer को बूट करने के लिए उपयोग में लाए जाते हैं। रोम में यूज़र ना तो डाटा लिख सकता है, सिर्फ इसे Computer को जब हम स्टार्ट करते हैं उस समय रोम में संग्रहित प्रोग्राम एग्जीक्यूट होते हैं और वह ऑपरेटिंग सिस्टम को सर्च कर Computer को बूटिंग में मदद करता है। यह परमानेंट या स्थायी मेमोरी है। Data can not be lost when computer is turn off. It contain the BIOS program. BIOS से तात्पर्य है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। जैसा मैंने पहले भी बोला है कि बायोस प्रोग्राम को रोम में लेज़र बीम के द्वारा स्थायी रूप से Computer निर्माता रिकॉर्ड कर देते हैं। रोम की साइज़ रैम की तुलना में लिमिटेड होती है या कम होती है। RAM ROM chip have small storage capacity like 4 to 8 MB. ROM पुनः तीन प्रकार से वर्गीकृत की गई है। P ROM programmable read only memory, E E P ROM electrical erasable programmable read only memory एवं तीसरा है E P ROM erasable programmable read only memory. Secondary memory. Secondary memory को सामान्यतः सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस के नाम से भी जाना जाता है या इन्हें एसएसडी यंत्रों के रूप में भी जानते हैं। यह Computer के वे यंत्र हैं जिनका प्रयोग डाटा, सूचनाओं, प्रोग्रामों, ऑडियो, वीडियो एवं अन्य डिजिटल रूप में उपलब्ध डाटा को Computer के अंदर स्थायी रूप से संग्रहित करने के लिए प्रयोग में किया जाता है। इन यंत्रों की संग्रहण क्षमता प्राथमिक मेमोरी की तुलना में अत्यधिक होती है, कई जीबी या टेराबाइट में भी मापी जाती है। सेकेंडरी मेमोरी की कुछ प्रमुख यंत्र निम्न प्रकार हैं। Floppy disk, hard disk, CD अथवा कॉम्पैक्ट डिस्क, डीवीडी या digital video disc, magnetic disc या चुंबकीय डिस्क, मैग्नेटिक टेप या चुंबकीय टेप, यूएसबी पेन ड्राइव या पेन ड्राइव।
वर्तमान समय में इनमें हम फ्लॉपी डिस्क एवं मैग्नेटिक डिस्क या चुंबकीय डिस्क, मैग्नेटिक टेप का प्रयोग नहीं करते हैं या यह प्रचलन से बाहर हैं। सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस का कार्य कुछ निम्न प्रकार होता है। आंकड़ों एवं सूचनाओं को Computer में स्थायी रूप से संग्रहित करने के लिए स्टोर डाटा को हम आवश्यकता अनुसार भविष्य में पुनः प्राप्त कर उपयोग कर सकते हैं। सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस को एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइस के नाम से भी जाना जाता है। सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस की संग्रहण क्षमता प्राथमिक मेमोरी की संग्रहण क्षमता से बहुत अधिक होती है। यह ट्रांसफरेबल अर्थात एक स्थान से दूसरे स्थान डाटा को ले जाने में इन यंत्रों का प्रयोग किया जाता है। फ्लॉपी डिस्क एवं इसकी संरचना, जैसा हम जानते हैं 1990 में फ्लॉपी डिस्क का प्रयोग सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस में के रूप में किया जाता था, जिनमें सूचनाओं को स्टोर करते थे। यह डिस्क माइलर पदार्थ की सर्कुलर डिस्क से बनी होती थी एवं इस डिस्क के दोनों ओर अथवा एक ओर चुंबकीय पदार्थ का लेपन किया जाता था। फ्लॉपी डिस्क में ट्रैक, फ्लॉपी डिस्क के दोनों सतहों पर सकेंद्रीय वृत्ताकार भाग या सर्कुलर ट्रैक बने होते थे तथा डिस्क की प्रत्येक सतह पर 40 से लेकर 80 सर्कुलर भाग को ट्रैक्स कहते हैं। सेक्टर, प्रत्येक ट्रैक को 9, 15 अथवा 18 भागों में विभाजित किया जाता था और प्रत्येक भाग को एक सेक्टर कहते थे। डिस्क के एक सेक्टर में अधिकतम 512 बाइट डाटा संग्रहित होती है। इंडेक्स होल, डिस्क में एक होल होता है जिसे इंडेक्स होल कहते हैं। इंडेक्स होल का उपयोग डिस्क के प्रथम सेक्टर पर निर्धारित करने के लिए प्रयोग होता था। स्पिन होल फ्लॉपी डिस्क को फ्लॉपी डिस्क ड्राइव में घुमाने के लिए प्रयोग में लाते हैं। राइट प्रोटेक्ट नॉच, फ्लॉपी में राइट प्रोटेक्ट नॉच का प्रयोग फ्लॉपी डिस्क के दाहिनी ओर कटा हुआ भाग होता है। इसका उपयोग डिस्क पर डाटा को लिखने से बचाने या डाटा संग्रहण करने से बचाने के लिए प्रयोग करते थे। यदि हम Computer में डाटा प्रिंट करना चाहते हैं और किसी Computer में उपयोग करते हैं उसमें वायरस हो तो वह वायरस फ्लॉपी को संक्रमित ना करे, इसलिए राइट प्रोटेक्ट नॉच से उसे प्रोटेक्ट भी कर देते थे। प्लास्टिक आवरण, चूँकि फ्लॉपी डिस्क दो प्रकार के होते थे, एक हार्ड दूसरी सॉफ्ट, तो फ्लॉपी डिस्क को स्क्रैच से बचाने के लिए इसे बाहरी प्लास्टिक जैकेट से कवर किया जाता था, जिसे हम फ्लॉपी जैकेट या प्लास्टिक आवरण के रूप में भी जानते हैं। आकार के आधार पर फ्लॉपी डिस्क को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है। मिनी फ्लॉपी डिस्क ये वे फ्लॉपी डिस्क हैं जिनका डायमीटर अथवा व्यास 5.25 इंच होता था तथा इनमें संग्रहण क्षमता 1.2 मेगाबाइट अधिकतम हुआ करती थी। माइक्रो फ्लॉपी डिस्क यह आकार में छोटी होती थी, जिसका डायमीटर अथवा व्यास 3.5 इंच होता है तथा इसकी संग्रहण क्षमता अधिकतम 1.44 मेगाबाइट होती थी। हार्ड डिस्क हार्ड डिस्क भी Computer में डाटा सूचनाओं को संग्रहित करने के लिए सेकेंड स्टोरेज डिवाइस के रूप में प्रयोग होती है। हार्ड डिस्क में एक से अधिक वृत्ताकार ठोस प्लेटर या चकत्तियाँ, जो कि एक केंद्रीय स्पिंडल से सख्त डिस्क के रूप में प्रयोग होती थी। हार्ड डिस्क की डाटा रीड एवं राइट करने की क्षमता फ्लॉपी डिस्क की तुलना में काफ़ी तीव्र या तेज होती थी। प्रत्येक डिस्क पर चुंबकीय पदार्थ का लेप होता है तथा प्रत्येक डिस्क को रीड राइट करने के लिए अलग अलग रीड राइट हेड लगे होते थे तथा सभी डिस्कों को एक सॉलिड सील चैम्बर में बंद किया जाता है। इस प्रकार हार्ड डिस्क में हार्ड डिस्क एवं हार्ड डिस्क ड्राइव एक साथ पैक्ड होते हैं। हार्ड डिस्क की संग्रहण क्षमता सामान्यतः बाजार में टेन जी से लेकर वन टेराबाइट तक की हार्ड डिस्क उपलब्ध हैं। साधारणतः कंप्यूटरों में आजकल 80 जीबी से लेकर 500 जीबी तक की हार्ड डिस्क प्रदान की जा रही है। घूर्णन गति। हार्ड डिस्क में घूर्णन गति 3600 आरपीएम, बहत्तर सौ आरपीएम या 10000 अथवा 15000 आरपीएम प्रति मिनट होता है। इसकी घूर्णन गति पर ही हार्ड डिस्क की कार्यक्षमता का आकलन किया जाता है। हार्ड डिस्क का प्रयोग माइक्रो, मिनी एवं मेन फ्रेम कंप्यूटरों में किया जाता है। सीडी, सीडी रोम, सीडीआर एवं सीडीआरडब्ल्यू के बारे में। सीडी का पूरा नाम कॉम्पैक्ट डिस्क, जबकि सीडी रोम को compact disc read only memory के रूप में जाना जाता है। सीडी अथवा CD ROM optical storage device के रूप में कार्य करती हैं। सीडी की सामान्यतः सामान्य सीडी की संग्रहण क्षमता 700 मेगाबाइट होती है। सीडी को सीडी ड्राइव के उपयोग कर चलाया जाता है। सीडी, सीडी रोम वगैरह का उपयोग ऑडियो, वीडियो डाटा को स्टोर करने में अथवा डॉक्यूमेंट फाइलों को संग्रहित करने में प्रयोग में लाते हैं। सीडीआर जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, Compact disc recordable. CDR blank होती हैं, जिनमें यूज़र Computer में दर्ज डाटा को सीडी आर में स्टोर कर भविष्य के उपयोग के लिए स्टोर कर सकते हैं। इस तकनीकी का उपयोग 1990 से किया गया। C D R W C D R W का तात्पर्य कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल। इस डिस्क में यूज़र एक से अधिक बार डाटा को राइट कर सकता है एवं उसे कई बार पढ़ सकता है। इस डिस्क को उपयोग करने के लिए हमें विशेष प्रकार की सीडी ड्राइवों की ज़रूरत होती थी। मल्टी रेड ड्राइव का उपयोग C D R W disc को पढ़ने के लिए किया जाता है। डीवीडी का पूरा नाम एवं इसका संक्षिप्त परिचय। DVD stand for digital video disc. यह आज सीडी रोम से अधिक लोकप्रिय है। डीवीडी का डाटा संग्रहण क्षमता 4.7 गीगाबाइट से लेकर 17 गीगाबाइट तक होता है। इस डिस्क को चलाने के लिए हमें डिजिटल वीडियो डिस्क ड्राइव की आवश्यकता होती है। डाटा को डिस्क पर लेज़र लाइट बीम का उपयोग कर बर्न किया जाता है। पेन ड्राइव यह एक पोर्टेबल सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है। उपयोग data, software, computer game, audio, video को एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस अथवा एक Computer से किसी अन्य Computer में डाटा को ट्रांसफ़र करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। वर्तमान में पेन ड्राइव वन जी से लेकर एक सौ अट्ठाईस जी बी डाटा संग्रहण क्षमता के रूप में बाज़ार में बिक्री हेतु उपलब्ध होते हैं। धन्यवाद।